Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज मैं आपको एट्थ क्लास की सेल्फ प्रैक्टिस 9A करवाऊंगी। इससे पहले की सभी एक्सरसाइज मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा। चलो अभी एक्सरसाइज करते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, tell whether each relationship in a direct variation, explain if yes, state the constant of the variation. हमें देखना है कि जितने भी रिलेशनशिप दिए हुए हैं वो direct variation में है या नहीं है। अगर वो direct variation में है तो उनका कांस्टेंट ऑफ वेरिएशन भी हमें बताना है।
सबसे पहले ए पार्ट करते हैं। देखो y को हम ऊपर रखते हैं, y अपॉन एक्स रख के चलते हैं, ठीक है। अ, सबसे पहले देखो थ्री दिया हुआ है, थ्री अपॉन वन। दूसरे नंबर पे क्या दे रखा है, सिक्स अपॉन टू। तीसरे पे नाइन अपॉन थ्री और चौथे पे है ट्वेल्व अपॉन फोर। देखो अगर हम इनको सिंप्लीफाई करें तो सभी में थ्री अपॉन वन आएगा, सभी में थ्री आ रहा है तो क्या है ये direct variation है। और कांस्टेंट की बात करें, कांस्टेंट को हम के के रूप में दिखाते हैं। के क्या होता है, y अपॉन एक्स। तो वहाँ यहाँ पे y अपॉन एक्स क्या आ रहा है, थ्री अपॉन वन, या सिर्फ के को हम लिख सकते हैं ओनली थ्री। क्वेश्चन बी करते हैं, हम इसको y अपॉन एक्स की फॉर्म में लिखेंगे। पहले यहाँ पे y सिक्सटीन है अपॉन टेन, इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारे पास एट अपॉन फाइव आता है और दूसरी वाली टर्म एट अपॉन फाइव ही है। लास्ट वाली टर्म हमारी क्या है, सेवन अपॉन थ्री। देखो ये वाली टर्म इक्वल है इस वाली टर्म के, ये दो टर्म तो direct variation है बट लास्ट वाली नहीं है, इसलिए ये जो कंप्लीट टर्म है वो direct variation नहीं है, इसलिए यहाँ आएगा नो। क्वेश्चन सी करते हैं, इसको भी हम y अपॉन एक्स की फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। सबसे पहले नेगेटिव एट अपॉन फोर, ये फोर के टेबल से कट भी जाता है, फोर वन जा फोर, फोर टू ज़ा एट होता है, बट एट के पहले नेगेटिव साइन है तो ये नेगेटिव साइन भी इसके साथ आएगा। दूसरी टर्म है हमारी two upon one, negative one. जब नेगेटिव वन से इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ भी नेगेटिव टू आएगा। तीसरा क्या है, टेन अपॉन नेगेटिव फाइव, टेन को नेगेटिव फाइव से डिवाइड करेंगे तो यहाँ भी नेगेटिव टू आएगा। देखो सभी में नेगेटिव टू आ रहा है, इसीलिए ये direct variation है। और कांस्टेंट क्या है इसका, देखो सभी में नेगेटिव टू आ रहा है ना, दैट्स वाई कांस्टेंट है नेगेटिव टू।
क्वेश्चन सेकंड देखिए, tell whether each equation represent a direct variation, if so identify the constant of the variation. हमें ये बताने हैं कि ये जितनी भी एक्सप्रेशन है ये direct variation में है या नहीं है। अगर है तो इनका कांस्टेंट भी फाइंड आउट करके देना है, ठीक है। देखो इक्वेशन सोल्व करके अगर वो आती है पी अपॉन क्यू की फॉर्म में तो वो direct variation है, अगर वो इस फॉर्म में नहीं आती तो वो direct variation नहीं है। जैसे हम ए पार्ट को सोल्व करते हैं, यहाँ y equal to negative seven x दिया है, ठीक है। इस x की मैं ट्रांसपोजिंग करूँ लेफ्ट हैंड साइड, देखो ये सेवन से मल्टीप्लाई हो रहा था तो इधर आएगा तो ये क्या करेगा, y को डिवाइड करेगा, नेगेटिव सेवन आएगा। देखो p अपॉन क्यू की फॉर्म में ये आ गया तो इसका मतलब ये direct variation है, यस। और इसका कांस्टेंट के क्या है, कांस्टेंट को हम के के रूप में दिखाते हैं नेगेटिव सेवन। जब y अपॉन एक्स के रूप में इसको रखा तो नेगेटिव सेवन आया, दैट्स वाई इसका कांस्टेंट है नेगेटिव सेवन। बी वाले पार्ट में हमारा direct variation नहीं है, इसमें नो आएगा। देखो अगर हम ट्राई भी करते हैं इसको सोल्व करने का, यहाँ पे देखो नेगेटिव साइन है, इसकी ट्रांसपोजिंग करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, इलेवन प्लस थ्री वाई बनेगा, ठीक है। और इसका हम ना एक कांस्टेंट फाइंड आउट नहीं कर सकते, चाहे कितना भी ट्राई कर ले, इसलिए ये एक direct variation नहीं है। क्वेश्चन सी करते हैं। देखो हम नेगेटिव एट एक्स की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं राइट हैंड साइड, तो ये ज़ीरो में ऐड होगा, हमारे पास आ गया eight x, okay. Five y equal to आ गया एट एक्स, फाइव की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं राइट हैंड साइड, तो y इक्वल टू आ गया एट एक्स अपॉन फाइव। अब हम इस x की ट्रांसपोजिंग कर लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड, तो y upon x equal to आ गया एट अपॉन फाइव। हमारे पास एक कांस्टेंट आ गया, तो ये एक direct variation है, यहाँ पे आएगा यस, ये एक direct variation है। और के हमारा क्या है, कांस्टेंट क्या निकल के आया है, एट अपॉन फाइव। ये हमारा direct variation नहीं है, इसको हम एक्स अपॉन वाई की फॉर्म में कैसे भी नहीं ला सकते, तो ये आएगा नो। क्वेश्चन थर्ड देखिए, the value of y varies directly with x and y twelve when x ten, find y when x twenty five. जो y की वैल्यू है वो डायरेक्टली वेरी करती है x के साथ। सबसे पहले हम एक टेबल बना लेते हैं, ठीक है।
आप चाहे तो ऊपर x रख लो या नीचे रख लो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना। X यहाँ रख दिया, y यहाँ रख दिया, बट वैल्यू ध्यान से रखना। देखो यहाँ पे y की वैल्यू ट्वेल्व दे रखी है, तो इस वाले बॉक्स में y की जगह ट्वेल्व लिख दिया और साथ में दे रखा है x की वैल्यू टेन। दूसरे वाले बॉक्स में बोला है कि y की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। इसके लिए हम y यूज़ कर लेते हैं। ये y की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और x कितना है, ट्वेंटी फाइव। यहाँ पे लिखेंगे since the value of x and y are in direct variation और proportion, सो तो हमारे पास यहाँ क्या आ गया, टेन अपॉन ट्वेल्व, ये इक्वल होगा ट्वेंटी फाइव अपॉन वाई के। अब आप लोगों ने क्रॉस मल्टीप्लाई की होगी, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास आता है ten y equals to twelve multiply twenty five. अभी टेन की ट्रांसपोजिंग करेंगे तो हमारे पास y की वैल्यू आ जाएगी twelve into twenty five upon ten. Five की टेबल से काटते हैं, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा। अब टू की टेबल से काटते हैं, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। तो y की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, सिक्स को मल्टीप्लाई करोगे फाइव से तो आती है थर्टी।
क्वेश्चन फोर देखिए, इसमें बताया गया है कि P डायरेक्टली वेरी करता है Q के साथ। सबसे पहले हम एक टेबल बना लेते हैं। यहाँ पे हम P लिख देते हैं, नीचे हम Q लिखते हैं। अब इनकी वैल्यू बड़े ध्यान से लिखनी है। देखो पहली बार में P बता रखा है ट्वेंटी वन और Q बता रखा है सेवन, तो P की जगह पे लिखेंगे ट्वेंटी वन और नीचे Q की जगह पे सेवन, ठीक है। दूसरी बार में हमें Q फाइंड आउट करना है जबकि P बताया है, तो P वाले कॉलम में हम फिफ्टीन लिख देंगे और Q की जगह पे Q लिखेंगे, ठीक है। Since the value of P and Q are in direct variation और proportion, सो हमारे पास क्या आ जाता है, twenty one upon seven equals to fifteen upon Q. अभी हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी वन को Q से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, twenty one Q equals to seven into fifteen. आप चाहें तो इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो या ऐसे ही रहने दो। ट्वेंटी वन की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं, राइट हैंड साइड ये क्यू से मल्टीप्लाई हो रहा था, इधर आके ये क्या करेगा, डिवाइड करेगा। सबसे पहले सेवन की टेबल से काटते हैं, सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। अभी थ्री की टेबल से कट कर देते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। हमारे पास क्यू की वैल्यू आ गई है फाइव। आप लोग लिख लेना क्यू इक्वल टू फाइव।
क्वेश्चन फाइव देखिए, if the cost of petrol is sixty eight decimal seven five per litre, write a direct variation equation to describe the cost Y of X litre of petrol. इस क्वेश्चन में ना हमें एक इक्वेशन बनानी है कॉस्ट की, कॉस्ट जो कि हमारी y है। तो y किसके ऊपर डिपेंड करेगा, जो प्राइस है पर लीटर के हिसाब से उसको मल्टीप्लाई करना है कि भाई कितने लीटर ले रहे हो, और यहाँ पे लीटर के लिए क्या दे रखा है, x दे रखा है। That's why y equals to आएगा जो हमारे पास प्राइस है पर लीटर का उसको मल्टीप्लाई कर दो लीटर से, ठीक है। तो y equals to sixty eight decimal seven five x हमारे पास आता है। क्वेश्चन सिक्स देखिए, tell whether each relationship in direct variation, explain your answer. जो ये इक्वेशन दी हुई है हमें ये देखना है कि ये direct variation में है या नहीं है। अगर हम इसका कांस्टेंट निकाल पाते हैं तो ये direct variation में हो गया, अगर नहीं निकाल पाते हैं तो ये direct variation में नहीं है। चलो पहले इक्वेशन को ही सोल्व कर लेते हैं। Negative eighteen x plus seven y equals to zero. हम नेगेटिव एटीन एक्स की ट्रांसपोजिंग कर देते हैं राइट हैंड साइड, तो ये इधर जाके प्लस हो जाएगा, zero plus eighteen x. Okay, अभी हम इस सेवन की भी ट्रांसपोजिंग कर देते हैं, यहाँ पे हम y रखेंगे बस, इनको ऐड करते हैं तो क्या आता है एटीन एक्स अपॉन सेवन। ये हमारे पास y की वैल्यू आ गई है। हम इसका कांस्टेंट और निकाल के बता देते हैं, ठीक है। हम x की ट्रांसपोजिंग करें लेफ्ट हैंड साइड तो y अपॉन एक्स हो गया, ये कितना आता है एटीन अपॉन सेवन, तो कांस्टेंट हमारे पास आ गया है एटीन अपॉन सेवन, और y की वैल्यू क्या है एटीन एक्स अपॉन सेवन, ठीक है। ये एक हमारा direct variation में है, यहाँ पे हम लिख देंगे yes it is in direct variation. Second वाली इक्वेशन देखिए, हम ट्राई करते हैं कि इसमें भी हम एक कांस्टेंट फाइंड आउट कर सकें। अगर कांस्टेंट हमें मिल गया तो ये direct variation है, अदरवाइज़ ये नहीं है। देखो ये two decimal zero zero x negative है, इसको जब हम राइट हैंड साइड लेके आएंगे तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, two decimal fifty plus two decimal zero zero x, और इनको हम ऐड नहीं कर सकते क्योंकि इसके साथ वेरिएबल है और इसके साथ वेरिएबल नहीं है। तो इसमें हमारा आंसर क्या आएगा, no it can not be written in the form y equals to constant into x. इस वाली वीडियो में मैं आपको यहीं तक करवाऊंगी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और शेयर करना। I will upload you next video soon. Till then bye bye, take care, stay connected.